तो भाई एक बहुत ही अमेजिंग रिक्वेस्ट हमारे पास आई है और ये आई है फैजान व्लॉग्स की तरफ से। ये मैच देखना चाहते हैं team Marvel versus team Devils, और टीम डेविल्स में भाई मुस्तफा अली, Mansoor, Randy Orton और टीम मार्वल में होंगे Captain America, Hulk और भाई Thor. तो मैच कर देते हैं स्टार्ट। मेन इवेंट यहाँ पर हमारा एरिना रहेगा। एंट्रेंस मैंने ऑफ रखी है, रेफरी मैंने सेलेक्ट नहीं किया है। अब देखते हैं कि रेफरी कौन आएगा। ये टैग टीम मैच रहेगा, मेन इवेंट मैच। तो भाई जब से हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना भाई रिंग में जाने से पहले। तो ये बहुत ही अमेजिंग मैच होने वाला है। देखते हैं कि आज इन दोनों में से कौन सी टीम बाजी मारेगी। और इस मैच के अंदर जो नॉकआउट है भाई वो on रहेगा, elimination on रहेगा, disqualification of रहेगी।
Elimination tag team match underway. An interesting variation on your typical
और भाई दो दो फिनिशर मैंने सबको स्टार्टिंग में दे दिए हैं।
full purpose.
आज फिनिशर की भरमार आने वाली है भाई इस मैच के अंदर। फिनिशर जब स्टार्ट में दे देते हैं तो भाई ये होता है।
Second time.
Captain America ने भाई अपने दो दो फिनिशर चिपका दिए और अब हल्क आ चुके हैं भाई।
Tag is made.
हल्क के पास भी दो दो फिनिशर, मुझे लग रहा है कि वो ही भी अपने फिनिशर ना दे दे, लेकिन भाई इससे पहले मुस्तफा अली ने अपना फिनिशर हल्क को चिपका दिया।
And shoulders are down.
शुक्र है कि आज के मैच में भाई टकलू रेफरी नहीं आया।
The Lock has been eliminated.
Hulk को eliminate कर दिया भाई मुस्तफा अली ने और दूसरा फिनिशर Thor को आते ही भाई Thor का तो एक ही फिनिशर में कांड हो गया भाई।
Will that be it? Goes into the pin. Two. Oh, not yet.
वाह भाई, इतना जल्दी एलिमिनेशन हो जाएगा Team Marvel में से भाई सोचा नहीं था मैंने।
They just got the shoulder up. Are we sure that wasn't three? Uh, just about as close as you can get. Big move, but it's still unable to end this.
बहुत अच्छा gameplay Mustafa Ali के जरिए। और भाई Mansoor और Randy Orton भाई दो दो फिनिशर अभी इनके पास है, Thor के पास सिर्फ दो फिनिशर भाई बचे हुए हैं।
Finds it.
तो अभी अगर मुस्तफा अली के पास सिग्नेचर फिनिशर होता ना भाई वो लगा देते। सिग्नेचर और फिनिशर की पोजीशन में ही खड़े हैं वो। Thor के पास दो फिनिशर हैं भाई, उससे बच के रहना पड़ेगा अगर इस मैच को जीतना है।
Through the air. He could pin his opponent right here.
अरे भाई नहीं, अभी इतनी जल्दी पिनफॉल नहीं होने वाला, इतनी जल्दी पिनफॉल नहीं होने वाला भाई,
Narrowly avoids the count. Able to squeeze that shoulder out. So close.
इतनी जल्दी नहीं।
He's ejected from the ring.
Disqualification इस मैच में ऑफ है तो आप भाई वेपन यूज कर सकते हैं। टीम मार्वल में सिर्फ Captain America और Thor बचे हुए हैं, सिर्फ Captain America और Thor बचे हैं।
Closed fist connects.
देखते हैं भाई कि क्या वो अपनी टीम को जिता पाएंगे।
Oh my goodness.
लेकिन भाई फिलहाल तो Randy Orton, Mansoor और मुस्तफा अली की जो टीम डेविल्स है वो भाई बाजी मार गई है।
That is just insulting.
पहला एलिमिनेशन उन्होंने कर दिया है और अब देखते हैं कि भाई सेकंड एलिमिनेशन किसका होगा।
He's not going to be caught in here. No good way to land on the ring apron like that.
referee count कर रहा है भाई फटाफट, तो रिंग में जाकर के लड़ो यार।
The location has the least give out of the entire ring. Face first off the knee.
He's taking some good hits.
Referee ने भाई सिक्स काउंट कर दिया। अब देखते हैं भाई ये दोनों तो नहीं एलिमिनेट हो जाएंगे।
Executed suplex. He needs to find his way back into the ring.
Seven count हो चुका है।
The count just keeps going on.
अगर कोई अब भाई स्टंड हो गया भाई दोनों नॉकआउट हो जाएंगे।
Schoolboy pinning combination. Power. Picture perfect example for when you just want to put someone down with authority.
nine count हो चुका भाई, Thor चले गए Ring में। Mustafa Ali और मुस्तफा Ali भाई क्या कर रहे थे?
A competitor has been eliminated.
Count down से यार कौन एलिमिनेट होता है? Thor को पड़ गया भाई फिनिशर।
Exclamation delivered.
यार काउंट डाउन से एलिमिनेट होना सबसे ज्यादा बेकार है। मुस्तफा अली भाई रिंग में चले जाते तो भाई बहुत बढ़िया होता।
Suave, looking to take his opponent down a notch or two.
एक फ्री में एलिमिनेशन मिल गया भाई टीम मार्वल को। टीम मार्वल को फ्री में एलिमिनेशन मिल चुका है और एक और फिनिशर देने जा रहे हैं भाई। लगा दिया, लगा दिया भाई, सबमिशन लगा दिया।
Takedown. Leg
The beginning of the end.
Finisher नहीं लगाया भाई, अभी फिनिशर नहीं आई है।
Needs to get out of the ankle lock and does so.
लेकिन Thor की हेल्थ बिल्कुल ख़त्म कर दी है। बॉडी डैमेज अभी नहीं हुआ है लेकिन हेल्थ ख़त्म है,
Catches a punch.
Health ख़त्म हो चुकी है।
Escapes in a nick of time.
और भाई वो Finisher देने जा रहे थे लेकिन भाई Mansoor को होश आ गया और भाई
Textbook jumping clothesline.
अब वो चले Captain America को मारने। Randy Orton को स्टंट कर दिया भाई मार के और उधर Captain America स्टंट हो चुके हैं। अगर अब किसी का पिनफॉल हो गया ना भाई कोई बचाने भी नहीं आएगा।
Uh-oh.
अरे जंप यार करी थी लेकिन गलत जगह, गलत जगह पे जंप हुई।
No, crashing hard onto the floor. Now, that was a harebrained idea to try that.
Trying to find a way to attack, but completely wiped out.
At this juncture, you have to wonder if these superstars can keep up this pace.
अरे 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 भाई
They're certainly being taken into the deep waters now.
referee भाई फिर से countdown कर रहा है और भाई अब काउंटडाउन से एलिमिनेट मत हो जाना भाई। फाइव काउंट कर दिया भाई रेफरी ने, सिक्स काउंट कर दिया यार।
From the ground up.
भाई मुझे लग रहा है फिर ना भाई कोई कांड हो जाए।
Suplex. Plenty of ways to get creative. Up on the entrance area.
Seven count हो गया यार, ये कर क्या रहे हैं भाई आज?
Also plenty of ways to get yourself seriously hurt.
Thor तो भग लिए भाई रिंग में, Mansoor एट काउंट हो गया भाई। और फिर से ये ना मतलब चीटिंग कर करके बाहर लोगों को बाहर निकलवा रहे हैं यार।
Into the hammerlock.
Hammerlock.
Reverse D D T.
दो फिनिशर आ गया भाई Mansoor के पास। अब देखते हैं कि वो फिनिशर लगाएंगे कि नहीं।
And he gets set back into the ring.
Finisher तो चाहिए भाई मैच जीतने के लिए,
Got the tag. Got the tag.
finisher तो चाहिए।
Side slam.
अरे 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 भाई
He wants even more out of his opponent.
Stand हो चुके हैं Thor
Clothesline. What impact.
And able to counter.
Jab to the throat. Up and round.
और ये पड़ गया भाई Captain America को फिनिशर।
Exclamation delivered by
Captain America भी गए भाई। अब Team devils का जीतना तय है भाई, टीम डेविल्स का जीतना पक्का है।
Has been eliminated.
अब
Oh, what a kick. He is just reeling from that offense.
अब अकेले Thor बचे हैं, उनके पास सिर्फ Resiliency है, उसके अलावा भाई उनको कोई नहीं बचा सकता।
Yeah, they've held pretty steady throughout this match so far, but it would not hurt to maybe tag out for a bit.
Resiliency के अलावा भाई उनको कोई नहीं बचा पाएगा। अरे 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 भाई बहुत ही गंदी जगह में मारा भाई।
Oh, he counters right back on Mansoor.
Six count हो गया भाई फिर से,
Put into the barricade. Boom!
पर रेफरी ने फिर से सिक्स काउंट कर दिया भाई।
And we are down to the proverbial wire here, guys.
seven count हो चुका है। रिंग में चलो यार, जल्दी से रिंग में चलो।
The match hanging in the balance. Time to get back in the ring.
अगर ये रिंग में जाके लड़ेंगे ना भाई तो पक्का टीम डेविल्स जीतने वाली है। जितनी देर ये रिंग से ज़्यादा रहेंगे ना बाहर, उतना ही भाई इनके जीतने के चांस कम हो सकते हैं, क्योंकि बाहर मार भी पड़ेगी और हो सकता है भाई रिंग में जाके फिर फिर Thor Finisher इनके पास इकट्ठे हो जाएंगे।
Shifts it back onto him. Oh, what a kick.
हो भी गए हैं भाई, तीन तीन finisher है Thor के पास।
Mansoor looking to take his opponent down a notch or two.
Thor के पास तीन फिनिशर हैं भाई, खतरनाक। ये देखो, और प्लेयर सिर्फ दो ही बचे हैं, Randy Orton और Mansoor.
Eats a punch to the face.
और Thor का भाई हंड्रेड नाइन्टी नाइन है भाई इनका ओवरऑल।
Big risk here. He may be counted out.
तो भाई बेहतरी इसी में है कि भाई आप रिंग में चलो।
He might be oblivious to the count, guys.
Eight count हो चुका है। ये देखो Thor खुद रिंग में आ चुके हैं और भाई आ जाओ यार रिंग में आ जाओ, Finisher दो यार।
Things are getting risky. This will not end well.
On the apron.
The hardest part of the ring.
अब फिर से ये बाहर चले गए हैं। अगर Mansoor रिंग से बाहर नहीं जाते ना तो भाई स्टील स्टेप देखो ना कैसे उड़ के गया, देखा भाई किसी ने Steel steps भाई कैसे गया उड़ के।
Beat it right back with a reversal. Put in a position now.
अरे भाई रेफरी ने फिर से काउंट कर, ये देखो Thor भाई खुद रिंग से बाहर निकाल के ना बंदे को रिंग से अंदर चले जाते हैं। बहुत बढ़िया।
Steel stairs to the face.
अरे भाई रिंग में चलो यार।
Oh, what a D D T.
Referee ने भाई रिंग में काउंट करने के लिए बुलाया, भाई चलो जल्दी रिंग में आओ यार। अरे स्टील सब Mansoor अंदर आ जा भाई, अंदर आ जा। चलो बहुत बढ़िया, अब आएगा Thor भी और अब मुझे लग रहा है कि फिनिशर पड़ेगा। आ जा भाई, बुला रहा भाई Mansoor Thor को अंदर।
Looking to take his opponent down a notch or two.
अब खुद बाहर मत चले जाना। अब यार फिर से बाहर चला गया ये,
Orton gets the better there.
बाहर मत जाओ यार, बाहर जाओगे तो भाई कांड हो जाएगा।
अब भाई मुझे लग रहा है कि फिनिशर पड़ना चाहिए भाई, फिनिशर फिनिशर चाहिए भाई, खाना नहीं है मतलब फिनिशर देना है। रैंडी ऑर्टन को भी अगर टैग दे दिया ना भाई तो रैंडी ऑर्टन आते ही आर को चिपकाएंगे।
He thinks he has it.
अभी नहीं होने चाहिए पिनफॉल,
Three, no.
नहीं हुआ भाई, नहीं हुआ,
Scarily close to three.
Look at this crowd.
Reverse कर दिया।
It's insanity in here.
अब भाई Finisher, Finisher चाहिए भाई Mansoor की तरफ से, एक फिनिशर की कसर है बस,
Bedlam.
Schoolboy, no, rolls through.
You call a super kick.
एक फिनिशर की कसर है।
Any more hits in that area could lead to
चलो टैग देने जा रहे हैं, Randy Orton आएंगे भाई। अब मुझे लग रहा है कि रैंडी ऑर्टन लगाएंगे आरकेओ। चलो यार रैंडी ऑर्टन क्या कर रहे हो?
clothesline in the corner.
अरे यार इसकी ज़रूरत नहीं थी भाई, तेरे पास दो दो फिनिशर है भाई रैंडी ऑर्टन, वेपन की ज़रूरत नहीं थी वैसे।
Punch.
Could be thinking about a power bomb.
Randy Orton भी भाई पिटाने लगे, और Thor मुझे लग रहा है कहीं अकेले मैच ही ना पलट दे भाई।
Way up there. Down power bomb.
तीन तीन फिनिशर ले रहे और एक सिग्नेचर, जो कि बहुत है भाई मैच जीतने के लिए।
He's absorbed some damage already.
और इन दोनों के पास कुल मिला के भाई दो फिनिशर और एक सिग्नेचर है, जो कि जीतने के लिए जो चाहिए उससे कहीं ज़्यादा, लेकिन इसको दे के राजी नहीं है, ये लगा ही नहीं रहे भाई।
He's got him scouted. And now back to the ring. Have to head back in the ring now.
Yeah, count's running out.
Oh, he's back in so close to a count out.
अब बाहर मत जाना बस, कोई दोनों रिंग में लड़ो, ring में लड़ो बस, Ring में लड़ो।
You do not want to lose.
यार Thor कहाँ लेके जा रहे हो भाई टैग देने
Thrust right to the throat.
Man can't breathe, a man can't fight.
भाई? बस Finisher का वेट है, फिनिशर चला ना उसके बाद Game खत्म है वहीं।
Position to be in right now. Down the throat. Shoulders down. And he only stays down for a one count.
finisher का वेट है बस,
Not quite enough to put him away.
पड़ गया। चलो भाई मैंने कहा था ना फिनिशर का वेट है बस।
This one is over.
तो भाई ये gameplay आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना भाई। तो भाई ये gameplay आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज गला थोड़ा सा ख़राब है भाई बोल बोल के, इसलिए अगर मेरी आवाज़ थोड़ी अजीब
Win here in six-man tag team action.
Absolutely, Cole. We just witnessed quite the combination of endurance, in-ring savvy, and if I'm being honest, pure luck.
आ रही है तो भाई adjust कर लेना भाई। चलो भाई मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Video में।
Elimination matches are no